हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मेरी छोटी सी बगिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्लांट्स की जो किचन गार्डनिंग के हम सीड्स लगाते हैं और उन प्लांट्स की थिनिंग किस तरीके से करनी है, क्या होता है थिनिंग करना, सब कुछ बताऊँगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ किचन गार्डनिंग से रिलेटेड सीड्स अभी थोड़े दिन पहले ही अपने चैनल पर वीडियो भी अपलोड किया है और डाले हैं सीड्स इनमें ग्रो बैग्स में, और बहुत से सीड्स ग्रो हो चुके हैं, बहुत से सीड्स अभी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, छोटे से बड़े हो रहे हैं। काफ़ी लेट हो गई मैं इस बार सीड्स डालने में, बट फ्रेंड्स देखिए पालक बहुत अच्छे से ग्रो हो गया है। यहाँ पर देखिए टमाटर भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गया है और फूल गोभी है वो भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। इन तीनों के सीड्स डाले थे मैंने और धनिया के भी सीड्स डाले थे, वो भी ग्रो हो गए हैं। तो देखिए टमाटर के जो प्लांट है वो काफ़ी पास पास घने घने हो जाते हैं और इन्हीं को दूर दूर करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम थिनिंग कहते हैं। और देखिए पतली लकड़ी की सहायता से या पतली पतला कोई भी सरिया हो या कुछ भी हो, पतली बहुत ही चीज़ जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इस तरीके से आप ज़मीन से जड़ सहित आपको इसको थोड़ी दूरी से उठाना होगा और उनको प्लांट को निकालना होगा। सिर्फ एक ही प्लांट हम यहाँ पर रखेंगे। और यहाँ देखिए चार प्लांट एक साथ ग्रो हो गए थे, चार सीड्स ग्रो हो गए थे। और ये जो एक अकेला प्लांट है जिसे हम यहीं रहने देंगे, ये यहीं पर बड़ा होगा और बहुत जल्दी जो प्लांट जहाँ सीड गिरता है और वहीं से ग्रो होता है उसमें बहुत जल्दी फ्रूट्स आते हैं। और जो हम ट्रांसप्लांट करते हैं ना, देखिए अब ये जो हमने थिनिंग करके निकाला है इसी को थिनिंग प्रक्रिया कहते हैं, यानी कि जो पास पास प्लांट लगे होते हैं उनको दूर दूर करना ही थिनिंग कहलाता है। और देखिए बहुत अच्छी रूट्स इसमें बनी है और अब हम इसे ट्रांसप्लांट कर देंगे। तो एक जगह से दूसरी जगह लगाने वाली प्रक्रिया को हम ट्रांसप्लांटेशन कहेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं अब इन्हें दूर दूर लगा दूंगी जहाँ ग्रो नहीं हुए हैं, सीड्स डाले थे मैंने इस ग्रो बैग में भी और यहाँ पर ग्रो नहीं हो पाए हैं। तो यहाँ पर मैंने एक होल बनाया है ताकि उसकी जो जड़ है वो अंदर तक जाए, इसलिए थोड़ा सा गहरा होल बनाया है मैंने। जड़ तो बहुत कम है लेकिन उसको हम थोड़ा स्टेम सहित अंदर उतारेंगे ताकि वो हवा से या पानी डाले तो पानी के प्रेशर से पौधा गिरे नहीं, क्योंकि रूट्स उसकी हम डिस्टर्ब कर चुके हैं तो अब उसको थोड़ा समय लगेगा, आठ से दस दिन। और इसीलिए जो डायरेक्ट सीड लगाते हैं और जो प्लांट ग्रो होते हैं ना उनमें बहुत जल्दी फ्रूटिंग होती है, बजाय इस तरीके से ट्रांसप्लांट करने के। अगर आप नर्सरी से भी ला करके प्लांट लगाते हैं ना तो उसमें भी समय लगता है। तो यहाँ पर मैं टमाटर की पौध को थिनिंग करके, यानी कि उनको अलग अलग करके जो एक ही जगह सीड्स गिर जाते हैं, क्योंकि छोटे सीड्स होते हैं पास पास गिर जाते हैं तो वो वहीं ग्रो हो जाते हैं। अब हम उन्हें एक एक करके अलग तो नहीं कर सकते ना, तो उसी वजह से उनको अलग अलग हम लगा देंगे, हटा के निकाल करके, और जहाँ ग्रो नहीं हुए हैं वहाँ लगा देंगे। अब मुझे ये फरवरी में फ्रूटिंग देना स्टार्ट कर देंगे। जनवरी जनवरी से ही टमाटर में फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन पकने का कार्यक्रम इसका फरवरी मार्च में होगा। मार्च में तो इसकी फाइनल हार्वेस्टिंग होगी।
तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से थिनिंग की जाती है। आप चाहे तो एक पॉट में सारे सीड्स एक साथ लगा सकते हैं और फिर उनकी थिनिंग करके उनको अलग अलग ट्रांसप्लांट भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये मैं अब आपको फूल गोभी की थिनिंग करके दिखाऊँगी। यहाँ दो प्लांट है, एक छोटा है एक बड़ा दिख रहा है। तो जो छोटा प्लांट है हम उसे हटाएँगे। थिनिंग की प्रक्रिया में यही होता है कि जो बड़ा प्लांट है वो हेल्दी होता है, हमें उसे आ, नहीं हटाना है, और जो छोटा प्लांट होता है उसे हटा दीजिए। अगर आपके पास जगह है तो वहाँ लगा दीजिए। मेरे पास फूल गोभी के काफ़ी प्लांट्स हो गए हैं, तो देखिए यहाँ पर एक आपको मैं लगा के दिखा रही हूँ, दूसरी जगह लगा देंगे ताकि यहाँ ग्रो होता रहेगा। वैसे ज़रूरत नहीं है, काफ़ी अच्छे से ग्रो हो चुके हैं। देखिए इसी ग्रो बैग में मैंने धनिया लगाया है, वो भी ग्रो हो गया है, और पालक के सीड्स डाले थे वो भी ग्रो हो गए। यहाँ पर ये देखिए पास पास जो फूल गोभी लगी होती है, आपको तो पता ही है कि फूल गोभी किस तरीके से लगती है। सिर्फ एक ही प्लांट एक ही जगह काफ़ी कम से कम दो मीटर, दो का जो डायामीटर होता है उसको जगह को घेरता है फूल गोभी का प्लांट, तो उसे थिनिंग करके अलग अलग करना बहुत ज़रूरी है। और अगर ज़्यादा प्लांट हो गए तो आप उखाड़ के फेंक भी सकते हैं। बस वही थिनिंग की प्रक्रिया कहलाती है कि प्लांट को अलग अलग कर देना। ये देखिए जो छोटे छोटे प्लांट है, जो अच्छे से जो कमज़ोर प्लांट है, हम उन, उनको हटाएँगे। इसका मतलब ये नहीं कि जो बड़ा हो रहा है प्लांट आप उसे हटा दें, उसे नहीं हटाना है। आपको उन्हीं प्लांट को हटाना है जो कमज़ोर है या बहुत ज़्यादा पास पास लगे हैं। जो अच्छा जो प्लांट है, देखिए ये अच्छा प्लांट है तो इसकी ग्रोथ को इफेक्ट कर सकता है, इसलिए अब ये बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा। और सीड्स तो बहुत सारे आते हैं फूल गोभी के, अगर ये सारे खराब हो जाए तो आप दूसरे भी डाल सकते हैं। और आजकल तो बारह ही महीने फूल गोभी मार्केट में अवेलेबल होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम पालक की थिनिंग नहीं कहेंगे क्योंकि पालक बहुत ही घना ही अच्छे से ग्रो होता है, पत्ते ही चाहिए हमें। और देखिए यहाँ पर ये जो टमाटर है इसकी भी थिनिंग करके ये देखिए पास पास गिर गए हैं सीड्स, तो इनको अलग अलग करना ही थिनिंग की प्रक्रिया कहलाता है। और निकाल करके अगर आप दूसरी जगह लगा देंगे तो उसे ट्रांसप्लांटेशन कहते हैं कि एक जगह से थिनिंग करके दूसरी जगह लगा दिया, वो ट्रांसप्लांटेशन होता है। तो फ्रेंड्स बस यही दिखाना चाह रही थी मैं कि लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं कि थिनिंग क्या होती है, क्यों ज़रूरी होती है। तो न्यूट्रिशन सारे प्लांट्स को बराबर मिल पाए, यही थिनिंग की प्रक्रिया का मतलब होता है। और ये देखिए मैंने कल लगाए थे तो कुछ धूप की वजह से मुरझा गए, लेकिन ये चल जाएँगे, बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएँगे। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।